हेलो एवरीवन, आज हम बनाने वाले हैं मीठे पीले kaddu की टेस्टी टिक्कियाँ, जो कि बहुत ही मज़ेदार बनती है। जो बच्चे सब्जियां खाना नहीं पसंद करते हैं तो उन्हें आप इस तरह से सब्जियों की tikki बना करके देखिए, उन्हें पता भी नहीं चलेगा और वे चाव से भी खाएंगे। आप इन्हें टी टाइम स्नैक्स के रूप में बना सकते हैं या फिर कोई भी हरी चटनी या टमाटो सॉस के साथ इन्हें सर्व कर सकते हैं। बनाना बहुत ही आसान है, बस 10 से 15 मिनट में बन करके तैयार हो जाती है। तो चलिए हम इसे बनाना शुरू करते हैं। उसके लिए हमने देखिए 300 ग्राम यहाँ पर पीले kaddu लिए हैं। इनको हमने छिलकों को निकाल लिया है। उसके बाद हमने 2-3 पानी से वॉश करके इनको कट कर लिया है और देख सकते हैं कि हमने इनको छोटे छोटे टुकड़ों में इस तरह से कट कर लिया है ताकि ग्रेट करने में आसानी हो जाए। तो यहाँ पर हमने एक ग्रेटर से इनको ग्रेट कर लिया है। इस तरह से हम सारे जो पीले kaddu हैं उनको हमने ग्रेट कर लिया है और उसके बाद हम इनमें कुछ मसाले और सब्जियां ऐड करेंगे। तो सबसे पहले हमने इसमें ऐड किया है एक शिमला मिर्च बारीक कट किया हुआ, 2 मीडियम साइज के गाजर, इनको भी हमने कद्दूकस कर लिया है और एक बड़े साइज के प्याज को हमने इस तरह से बारीक कट करके ऐड किया है। खूब सारा हरा धनिया ऐड करेंगे और साथ ही साथ 2 हरी मिर्च को भी हमने इस तरह से कट करके डाल दिया है। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो हरी मिर्च अवॉइड कीजिएगा। अब इनमें हम कुछ बेसिक मसाले ऐड करेंगे। तो सबसे पहले मैंने ऐड किया है हाफ टेबल स्पून काली मिर्च का पाउडर, हाफ टेबल स्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, हाफ टेबल स्पून धनिया पाउडर और हाफ टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर। नमक ऐड करेंगे हम टेस्ट के अकॉर्डिंग। अब सारी चीज़ों को हम एक बार मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए हमने सारी सब्जियों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। उसके बाद हम इनको बाइंडिंग के लिए डालेंगे थोड़ा सा चावल का आटा और बेसन। तो यहाँ पर हमने 2 चम्मच बड़े चम्मच से चावल का आटा ऐड किया है और साथ ही साथ एक बड़ा चम्मच हमने बेसन ऐड किया है। अगर बाद में लगेगा कि मिश्रण थोड़ा सा गीला है तो इनमें हम थोड़ा सा और भी ऐड कर सकते हैं चावल का आटा या फिर बेसन। तो सारी चीज़ों को हमने अच्छे से ही मिक्स कर लिया है हाथों से और उसके बाद आप देख सकते हैं कि बाइंडिंग है वो थोड़ी सी गीली गीली है, तो हमें इस तरह से ही चाहिए, हमें इनको ज़्यादा सख्त नहीं बनाना है। तो बस इस तरह से हम क्या करेंगे कि हाथों में थोड़ा सा तेल लगा लेंगे और उसके बाद हम इनके छोटे छोटे बॉल्स तैयार करेंगे। आपको जितनी बड़ी टिक्कियाँ बनानी है उस हिसाब से आप इनके बॉल्स बनाइएगा। तो छोटे छोटे हमने देखिए इस तरह से हाथों में बॉल्स बना लिया है। उसके बाद हमने इस तरह से चिपटा कर लिया है और इस तरह से हम tikki का शेप दे देंगे। तो एक एक करके हमने देखिए इस तरह से tikki बना करके आपको दिखा दिया है। बाकी की जो टिक्कियां हैं वो इसी तरह से हम बना लेंगे। तो यहाँ पर हमने एक प्लेट tikki बना करके तैयार कर लिया है। अब इनको चलते हैं हम फ्राई करने। तो फ्राई करने के लिए मैंने यहाँ पर गैस ऑन करके फ्राई पैन चढ़ाया है और उसमें ऐड किया है 2 चम्मच cooking ऑयल। मैं इसे सेलो फ्राई करने वाली हूँ, आप चाहे तो इसे डीप फ्राई भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने इसे थोड़ा सा हेल्दी ही बनाया है, कम तेल में बहुत ही आसानी से बन करके तैयार हो जाते हैं।
और इसे आप क्या कीजिएगा कि धीमी आंच पर ही इस तरह से कुक कीजिएगा ताकि कम तेल में भी ये आसानी से कुक हो जाए। तो यहाँ पर देखिए हमने गैस को अब एकदम से स्लो कर दिया है और जैसे ही तेल गर्म हो जाएंगे तो इसमें हम एक एक करके सारे टिक्कियों को ऐड करेंगे। एक बार में जितने पैन में आएंगे उसी हिसाब से हम इसमें टिक्कियाँ ऐड करेंगे। तो देख सकते हैं कि 6 से 7 टिक्कियाँ एक बार में आ गई हैं। अब इनको हम क्या करेंगे कि 5 से 6 मिनट तक अच्छे से सिकने देंगे एक तरफ से, उसके बाद हम इनको पलट देंगे। तो एक तरफ से हमारी टिक्कियां हैं वो अच्छे से सीख गई हैं, आप देख सकते हैं कि गोल्डन ब्राउन के हो गई हैं और इनके कलर भी चेंज हो गए हैं। तो अब इनको हम दूसरे साइड से भी इसी तरह से पलट लेंगे और इसी तरह से इनको हम सिकने देंगे। एक बैच की जो टिक्कियां बनती हैं वो कम से कम 10 से 12 मिनट लग जाते हैं बनने में, क्योंकि हम इन्हें धीमी धीमी आंच पर पका रहे हैं और कम तेल में इस तरह से जो हम इनको बनाएंगे तो अंदर तक ये कुक हो जाएंगे। तो आप जरा सा इस tikki को बनाइएगा तो थोड़ा पेशेंस ही रखिएगा, क्योंकि हमें इनको कच्चा नहीं रखना है। टाइम लगेगा लेकिन ये अच्छे से सीख जाएंगे। तो दोनों तरफ से हमारी जो टिक्कियां हैं बन करके तैयार हो गई हैं। अब इनको हम निकाल लेंगे एक प्लेट में। तो देखिए सारे हमने tikki को निकाल लिया है एक प्लेट में और उसके बाद बाकी के जो तेल बचे हैं उसमें हम टिक्कियों को और भी बना लेंगे। तो यहाँ पर हमने tikki को हरी चटनी के साथ सर्व किया है। ये धनिया पत्ती की चटनी थी, इनको हमने मिक्सी के जार में पीस लिया था और आप चाहे तो इन्हें टमाटो केचप के साथ भी सर्व कर सकते हैं। सभी के साथ ये बहुत ही अच्छे लगते हैं खाने में। सुबह में या फिर शाम में आप इसे नाश्ते के रूप में बना सकते हैं, बच्चे लोग को टिफिन में भी दे सकते हैं। आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर ये मेरी रेसिपी आपको पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब कर दें। बगल में बेल है उसे आप ऑल में प्रेस कर दें ताकि आने वाले मेरे न्यू वीडियो के नोटिफिकेशन आपको जल्दी से जल्दी मिले। अगर ये मेरी वीडियो फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो उसे लाइक और फॉलो करना ना भूलें। मिलते हैं आपसे एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।